Hello friends, welcome to my YouTube channel knowledge in Hindi. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वन टाइम पासवर्ड के बारे में, जिसे हम Otp भी कहते हैं। तो ये क्या होता है, ये क्यों ज़रूरी होता है, कैसे इसको इस्तेमाल किया जाता है और ये कैसे हमको मिलेगा, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको समझाते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं Otp की Full Form. तो Otp की Full Form होती है वन टाइम पासवर्ड। तो इसकी ये Full Form होती है, आप इसे लिख सकते हैं अगर लिखना चाहते हैं तो। ये कई एग्ज़ाम में भी आता है कि Otp की Full Form बताइए, ये क्यों ज़रूरी होता है, तो आप देख लीजिए। अब बारी आती है कि ये ज़रूरी क्यों होता है। तो आपको पता है इंटरनेट की दुनिया में बहुत तरह के फ्रॉड किए जाते हैं। तो इंटरनेट की दुनिया में Otp को इसलिए ज़रूरी बनाया गया है ताकि किसी भी तरह का जो फ्रॉड होता है उसको रोका जा सके। ये इंटरनेट की दुनिया में ये एक तरह से ताले चाबी का काम करता है। आपका जो सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन है, जहाँ पे आप अपनी आईडी बना रहे हैं या कुछ काम कर रहे हैं, तो वो एक ताला है और उसमें आप आईडी बनाएंगे तो एक Otp आपके पास आएगा, वो एक तरह की चाबी है। जब आप उसके अंदर अपने Otp डालेंगे यानी चाबी लगाएंगे, तभी जाकर आपका जो एप्लीकेशन है या सॉफ्टवेयर है वो सही तरीके से काम करेगा। सिक्योरिटी की वजह से Otp का आविष्कार किया गया था ताकि ऑनलाइन की दुनिया में फ्रॉड को रोका जा सके। अब बारी आती है कि Otp की वैलिडिटी कितनी होती है, यानी कब तक वैलिड होता है। अब ये डिपेंड करता है उस चीज़ पे जहाँ से आपका जो Otp है वो आया हुआ है। कई Otp 10 मिनट के लिए वैलिड होते हैं, कई Otp 1 मिनट के लिए वैलिड होता है, कई Otp 1 घंटे के लिए होते हैं और कई Otp 48 या 72 घंटे के लिए भी वैलिड होते हैं। जैसे कि आप फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम किसी एप्लीकेशन पे आईडी बनाएंगे तो उसके जो Otp होते हैं वो सिर्फ 5 या 10 मिनट के लिए ही वैलिड होते हैं। पर यहाँ पे कोई बड़ा सॉफ्टवेयर है या कोई बड़ी वेबसाइट है, उसके जो Otp होते हैं वो करीबन 20 या 30 मिनट तक वैलिड होते हैं। पर यहाँ पे जो बैंक से रिलेटेड Otp होते हैं, जैसे एटीएम कार्ड वाले Otp जो होते हैं, वो 72 घंटे तक के लिए भी वैलिड होते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा, जब आप कार्ड एक्टिवेट करते हैं वो 72 घंटे या 48 घंटे के लिए एक्टिवेट होते हैं। बारी आती है Otp को हम कितनी बार इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Otp के नाम से ही पता लगता है कि वन टाइम पासवर्ड, यानी हम इसको सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक तरह की सिर्फ सिंगल चाबी होती है जिसको हम सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल कर सकते हैं और हर बार हमारा Otp चेंज होएगा। आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आप दूसरी बार Otp लेंगे कहीं एप्लीकेशन से या सॉफ्टवेयर से तो आपका Otp अलग आएगा, तीसरी बार अलग आएगा, चौथी बार अलग आएगा। तो उस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपका Otp कितनी बार आता है। तो आप इसको सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल कर सकते हो। अब बारी आती है कि हमको Otp कैसे मिलेगा, Otp कैसे आता है। तो देखिए, आप जिस भी सॉफ्टवेयर पे, जिस एप्लीकेशन पे कुछ काम कर रहे हैं, जैसे कि आपका बैंक है या कोई एप्लीकेशन है, आईडी बना रहे हैं, तो उससे आपकी ईमेल आईडी यानी जीमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर जुड़ा होगा। अगर नहीं जुड़ा है तो वहाँ पे आपको एंटर करना होगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं व्हाट्सएप पे आईडी बना रहा हूँ, तो पहले मुझे वहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालना होगा और फ़ोन नंबर डालने के बाद जो मेरा फ़ोन नंबर है उस पर एक Otp आएगा जो कि सिर्फ एक बार ही काम करेगा और ये करीबन पाँच या दस मिनट के लिए वैलिड होगा। अब ये Otp के ऊपर है, वो चार डिजिट का है या छः डिजिट का है, क्योंकि वो ज़्यादातर Otp छः डिजिट के होते हैं, पर कुछ कुछ Otp चार डिजिट के भी होते हैं। तो आपको Otp आपके जीमेल आईडी पे, आपके मोबाइल नंबर पे या उस डिटेल पे मिलेगी जहाँ पे आपने वो डिटेल दी है। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।